राम राम किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो अपना मनपसंद यूट्यूब चैनल Agriculture Expert. आज की इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर के आया हूं चना की खेती से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी।
दोस्तों, पिछले दो तीन दिनों से बहुत सारे किसान भाइयों के सवाल आए हैं कि सर चने की फसल 70 से 80 दिन की हो चुकी है और फूल आना शुरू हो चुके हैं, ऐसे में क्या हम दूसरी सिंचाई कर देनी चाहिए? बहुत से किसान भाइयों का सीधा सा सवाल है कि अब फूल आने के बाद क्या सिंचाई करनी चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी चने की फसल के अंदर पुष्पन यानी फ्लोरिंग स्टेज आ जाती है तो इस दौरान पानी देना नुकसानदायक होता है। किसान भाइयों, चने की फसल में जैसे ही थोड़ा टेम्परेचर हाई होता है यानी थोड़ी गर्मी बढ़ती है या फिर जो ज़मीन में थोड़ा सा नमी जो है वो कम होती है, तो चने की फसल में पुष्पन यानी फ्लोरिंग स्टेज शुरू होती है। ऐसे में यदि आप पानी लगा देते हैं तो जो पुष्प जितने बने हुए फूल हैं वो सारे झड़ जाएंगे और पौधा वेजिटेटिव ग्रोथ फिर से करने लग जाएगा, यानी वानस्पतिक वृद्धि करेगा। उसके बाद दोबारा से फूल व फल बनने की प्रक्रिया है वो एक बार फिर से रुक जाएगी। तो चने की फसल में फूल आने से पहले आप सिंचाई कर सकते हैं, या फिर जब आपको लगे कि 70 से 80 परसेंट आपकी फ्लोरिंग पूरी हो चुकी है, अब फ्रूटिंग स्टेज जो है वो शुरू हो चुकी है, तो भी आप सिंचाई कर सकते हैं, इतना नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर आप फूल आते समय यानी फूल आना प्रारंभ ही हुए हैं और ऐसे में यदि आप सिंचाई कर देते हैं तो चने की फसल में काफ़ी हद तक नुकसान देखने को मिल सकता है। चने में फ्लोरिंग यानी पुष्पन अवस्था शुरू होने के बाद आप एक किलो एन पी के जीरो बावन चौंतीस, इसके अलावा आप एक ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से बोरोन या फिर टॉनिक के रूप में सागरिका या इफ्को ह्यूमेत्सु में से कोई भी एक चुन सकते हैं और इसका लगभग ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ यानी एक किलो एन पी के जीरो बावन चौंतीस। इसके अलावा यदि आप लेते हैं बोरोन तो 80 ग्राम बोरोन प्रति एकड़, या फिर यदि आप टॉनिक के रूप में सागरिका लेते हैं या इफ्को ह्यूमेत्सु लेते हैं तो आपको लगभग 250 से 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से काम में लेना है और 100 से 150 लीटर पानी में घोल बनाकर प्रति एकड़ यदि आप छिड़काव कर देते हैं तो आपकी जो पुष्पन है और ज़्यादा बनेंगे, अधिक से अधिक फूल व फल बनेंगे। तो इसके बाद जब आपको लगे कि 70 से 80 परसेंट आपकी फ्लोरिंग पूरी हो चुकी है और फूल से फल बनने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है तो आपको एक किलो एन पी के जीरो जीरो पचास इसकी स्प्रे यदि आप दोहरा देते हैं तो चना काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का बनेगा, दाने का साइज भी बड़ा होगा और दाना भी चमकदार होगा। तो इससे आप उपज बढ़ा सकते हैं। उम्मीद है आपको अपने सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। यदि फिर भी आपके मन में कोई डाउट, शंका या सवाल है तो आप अपना सवाल वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितना जल्दी हो सके आपको उसका जवाब मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें और दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.